हेलो फ्रेंद्स, वेलकम बेक, मैं हूँ सिती और आप सभी का मेरे कीचन में स्वागत है आज मैं बनाने वाले हूँ एवर ग्रीन और सब की फेवरिट काजु कतली तो आप भी मेरी ये रेचिपी यूज़ करके गर पे आसाने से काजु कतली बनाईए और मेरी वीडियोस को लाइक करना मत बुलना और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएगा कि आपको कैसी लगी काजु कतली बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप काजु जीसते मैंने पीस लिया है और 1-3 कप चीनी काजु कदली बनने की प्रसे शुरू करते हैं उसके लिए एक पैन गरम करने के लिए रखेंगे फैन हलकी सी गरम होते ही उसमें चीनी डालेंगे हमने यहाँ पे वन थाड़ कप चीनी लिए तो वन थाड़ कप पानी डालेंगे गैस को फूल फ्लेम पे रखके हम पानी को ओवल ने देंगे और एक तार की चासनी बना लेंगे ये देखे हमारी चासनी तयार हो गई है तो इसमें पीसे हुए काचु का पाउडर डाल देंगे पीसे हुए काचु के पाउडर को हम चासनी के अंदर अच्छे से मिला लेंगे ताकि कहीं पे भी लम्स ना रह जाए अब इसे तीन से पांच मिनिट के लिए बॉयल कर लेंगे जिससे की अंदर जो एक्स्ट्रा मुश्चर है वो निकल जाए जब मिश्ट्रा में पेंच छोड़ने लगे तो हम गैस बंद कर लेंगे अब एक ठाले लेंगे और इसे गी लगा कर ग्रेस कर लेंगे अब उसमें तयार के हूँ आँ मिश्रन डालेंगे ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए अब इसे उलट पलट करते रहेंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए हम इसे ज्यादा ठंडा नहीं होने देंगे हलका सा वाम ही रखेंगे अगर ये ज्यादा ठंडा हो जाएगा तो बेलने में दिक्कत होगी ये हलका सा वाम हो गया है तो इसे एक साइड में रख देंगे और बटर पेपर लेंगे बटर पेपर को भी हम गी लगा कर ग्रीस कर लेंगे चीसे कि हमारी काजु कतली का मिश्रण चिपक न जाए अब इसके उपर हम काजु कतली का मिश्रण रख देंगे और बटर पेपर से डख देंगे अब इसे हम हलके हाथों से बेलन से बेल लेंगे मैंने यहाँ पे बटर पिपर का यूज़ किया है अगर आपके पास बटर पिपर अवेलेबल ना हो तो आप प्लास्टिक बैक या तो अलुमिनियम फॉयल भी यूज़ कर सकते है यह दिखे मैंने इसे बेल लिया है तो इसे ठंडा होने देंगे ताकि यह सेट हो जाए यह देखे हमारी काजू कतली सेट हो गई है तो इसे डायमंड शिप में कट कर लेंगे तो आपने मेरी वीडियो में देखा ना कि काजू कतली बनाना कितना आसान है तो आप भी इस दिवाले घर पे ही काजु कतल जरूर बनाएगा और मुझे जरूर बताना कि आपको कैसे लगी